स्वागत है आप सभी का Rasu ki rasoi में। तो बनाएँगे mooli ke prathe. इनमें मूली का भी यूज़ किया गया है और मूली के पत्तों का भी। तो वीडियो पूरी देखिए, स्किप मत करिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो तोड़ लेंगे मूली के पत्ते। मूली को धुल लिया था, पत्ते भी अच्छे से धुल लिए हैं। तो इनके पत्ते पत्ते तोड़ लेंगे। मूली बिल्कुल फ्रेश है तो पत्ते भी बिल्कुल फ्रेश एकदम ताज़े हैं। तो ये देखिए मूली को ग्रेट कर लिया है चॉपर से। आप ग्रेटर से ग्रेट कर सकते हैं या मिक्सी में पीस सकते हैं इसे। और पत्तों को भी चॉपर से चॉप कर लिया है। लिए हैं दो मीडियम साइज़ के आलू जिन्हें ग्रेट कर लिया है उबले आलूओं को। अब मूली बहुत ज़्यादा पानी छोड़ती है तो स्टफिंग गीली हो जाती है पराठे बनाते समय, तो इसमें पहले मिला देंगे नमक और रख देंगे दस मिनट रेस्ट के लिए। तो इसमें पानी निकल आएगा अच्छे से, तो पानी इसका निचोड़ लेंगे। तो ये लिए हैं पत्ते, कुछ पत्ते काट के डालेंगे उसमें, कुछ पत्ते पीस के डालेंगे। ये आटा के साथ इसमें मिक्स करेंगे। तो ये देखिए पत्ते उबल गए हैं, इन्हें पीस लिया है। अब दस मिनट हो गए हैं मूली को रखे हुए, तो इन्हें निचोड़ लेंगे। देखिए इसमें कितना पानी निकलता है। तभी पहले पानी नहीं निकालो इसका, बाद में नमक डालते हैं ना तो स्टफिंग गीली हो जाती है पराठे बनाते समय। तो ये सभी चीज़ें हो गई हैं तैयार। तो डालते हैं कटोरे में। डाल दिए मूली, आलू, ग्रेट किए हुए पत्ते। इसमें डालेंगे धनिया पाउडर, मिर्च पाउडर, जीरा, अमचूर पाउडर, गरम मसाला, काला नमक। नमक मूली में पहले तो काला नमक से स्टफिंग तैयार हो जाएगी। ये देखिए स्टफिंग हो चुकी है तैयार। अब लेते हैं आटा। तो आटा में डालेंगे नमक। ये लिया है दो कटोरी गेहूँ का आटा, इसमें डालेंगे नमक, इसे गूंथ लेंगे। ये देखिए हम मूली के पत्ते जो पीसे थे वो डालना तो भूल ही गए, फिर अचानक से याद आ गई तो मूली के पत्ते भी डाल दिए हुए पिसे हुए। तो आटा को गूंथ लिया है। आटा को बिल्कुल सॉफ्ट ही गूंथना है, टाइट आटा नहीं गूंथना है। ये देखिए आटा भी गूंथ चुका है। पीस लेंगे चटनी पराठे के लिए। पराठे में चटनी बहुत अच्छी लगती है, अमरूद टमाटर की। ये देखिए हमारी चटनी भी पिस चुकी है। अब बनाते हैं पराठे। स्टफिंग भी तैयार, आटा भी तैयार और बनाने वाले भी तैयार। तो ये ले लिए लोई, थोड़ी पराठे बड़े बड़े ही बनाएँगे। आपको छोटे बनाने हो तो छोटे भी बना सकते हैं। तो ये देखिए पराठे को बेल लेंगे थोड़ा। अब भरेंगे इसमें स्टफिंग। पराठे तो सभी को बेलने आते हैं, पर हम भी आपको बताए दे रहे हैं। तो ये देखिए इसमें भर दिया अच्छे से, अब इसको बेल लेंगे। आटा बिल्कुल सॉफ्ट ही लगा है तो पराठे बहुत ही आसानी से बेल जाते हैं। ये पराठा बेल चुका है, बेलेंगे दूसरा वाला। आपको बैकग्राउंड से शोर आ रहा होगा, बच्चे पार्टी कर रहे हैं न्यू ईयर की, तो थोड़ा थोड़ा शोर आ रहा है। इसका बनाते हैं ट्रायंगल पराठा। ये देखिए बीच से थोड़ा आधा कट कर लिया था, बस इसे ऐसे दबा के चिपका देंगे इसको चारों तरफ से। ये देखिए ये वाला भी पराठा बेलकर हो जाएगा बिल्कुल तैयार।
आप तो इससे भी अच्छे बना लेते होंगे, पर हमें जैसे बनते हैं तो हमने आपको शेयर कर दिए। अब ये बनाएँगे सबसे जी पराठा। जब हमें बचपन में पराठा बनाना नहीं आता था ना तो हम दो रोटियाँ बेल लेते थे और चिपका लेते थे इसी के ऊपर डाल के तो आलू का पराठा बन जाता था। ये देखिए, ये भी बनकर हो गया तैयार। इसे चिपका लेंगे चारों तरफ़ से, थोड़ा बेलन से चला लेंगे तो इजी वाला पराठा बन गया। जिसे वैसे बेलते नहीं बनता ना, भर के तो इस प्रकार से बना के बेल सकते हैं। तो जलाते हैं गैस, रखते हैं तवा। ये देखिए, गैस जला दी थी, तवा हो गया। पराठे सेकना करते हैं स्टार्ट। इसे सेकेंगे सरसों के तेल से। हमारे यहाँ ज़्यादातर सरसों का तेल ही यूज़ होता है, क्योंकि हमारे यहाँ स्पेलर लगा हुआ है तो घर का तेल, घर का स्पेलर तो हम हर चीज़ सरसों के तेल में ही ज़्यादातर बनाते हैं और सरसों का तेल नुकसान भी नहीं करता है। ये देखिए, आप घी में भी बना सकते हैं। गर्मा गर्म खरे खरे लाल लाल सेक लेंगे। इसे थोड़ा थोड़ा दबाएँगे, प्रेस करेंगे तो ये पराठा बहुत ही अच्छे से अंदर से क्रिस्पी सिक जाता है। ये सेकते जा रहे हैं और खाने वाले भी बिल्कुल तैयार बैठे हुए हैं। हमने पहले अपने सभी पराठे बेल लिए थे, फिर सेकना किया है स्टार्ट। आप तुरंत बेल के तुरंत भी सेक सकते हैं, पर हमें ऐसे इजी लगा तो हमने पहले बेल लिए, फिर सेक दिए। ये देखिए सारे पराठे बनकर हो गए हैं तैयार। तो आप आलू के, गोभी के पराठे तो खाते ही रहते हैं तो आप एक बार इस प्रकार से हमारे तरीके से पराठे बनाकर ज़रूर देखिए, आपको ज़रूर अच्छे लगेंगे और हेल्दी भी बहुत होते हैं। मूली के पत्ते डाले हैं तो आप सोचेंगे ये कड़वा रहे होंगे तो बिल्कुल भी नहीं कड़वा रहे, आप एक बार ज़रूर बनाकर देखिए, आपको बहुत ही पसंद आएँगे। ये देखिए इसकी स्टफिंग बिल्कुल दिख रही है ना। तो चलिए बनाइए और खाइए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, हमारे पराठे बनाने का तरीका पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को like and subscribe share ज़रूर कर दीजिए। देखिए हम आपको तोड़ के भी दिखाते हैं। अमरूद की चटनी के साथ, सॉस के साथ, ये बहुत ही अच्छे लगते हैं। पर बच्चे तो सॉस के साथ ही खाना पसंद करते हैं। चलिए आप भी बनाइए और खाइए और इन्जॉय कीजिए सर्दियों को। और हाँ, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए।